हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रिया। Priya's Kitchen में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपके लिए चिकन की रेसिपी लेकर आई हूँ। बिल्कुल देसी स्टाइल में आज मैं bihari chicken बना रही हूँ। bihari chicken को बनाने में ना तो दही का इस्तेमाल होता है, ना टमाटर का, फिर भी ये इतना टेस्टी बनता है कि अगर एक दफ़ा आपने ये रेसिपी ट्राई कर लिया तो बार-बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। प्याज की स्लाइसेज, लहसुन की गांठें, फ्रेश कुटे हुए लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, साथ में गरम मसाले, खड़े मसालों का कॉम्बिनेशन इस रेसिपी को खास बनाता है। तो आइए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। एक किलो चिकन के लिए मैंने आधा kg प्याज लिया है, तीन हरी मिर्च, दो इंच अदरक का टुकड़ा और चार गांठें लहसुन की। bihari chicken में लहसुन का ज़्यादा यूज होता है तो दो गांठें हम साबुत रेसिपी में यूज करेंगे और दो गांठों को, लहसुन की दो गांठों को छीलकर खलबत्ते में कूट लेंगे। प्याज को छीलकर धोकर स्लाइसेज में कट करना है। जड़ का हिस्सा काट के हटा लेना है, जिससे इसको, इसकी, इसको स्लाइसेज में काटना इजी हो जाता है। सारे प्याज को स्लाइसेज में काट लिया है मैंने। फिर इसके लच्छों को हाथों से मसल मसल कर अलग कर लेना है। सारे लच्छे इस तरीके से अलग कर लेंगे। bihari chicken बना रहे हैं तो लहसुन और अदरक का पेस्ट यूज नहीं करेंगे। पहले खलबत्ते में अदरक और हरी मिर्च लेकर कूट के निकाल लेंगे और फिर लहसुन की दो गांठों से कलियां निकाल के उसको भी छील के खलबत्ते में कूट लेंगे। एक kg चिकन को धोकर मैंने ले लिया है। इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच नमक डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। चिकन में जो कलेजी का पीस होता है उसे भी अलग कर देंगे, क्योंकि शैलो फ्राई के टाइम में अगर इसे डाल देंगे तो ये तेल की छींटें इसकी वजह से बहुत बाहर की तरफ आएंगे। एक कढ़ाई लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। कढ़ाई के गर्म होते ही इसमें आधे कप सरसों का तेल यूज करेंगे। bihari chicken सरसों के तेल में ही बनता है। तेल को धुआं उठने तक गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है। अब पलटे से तेल को कढ़ाई के चारों तरफ फैला देंगे, जिससे चिकन डाले तो चिपके नहीं। एक kg चिकन लिया है मैंने। चिकन को अभी कढ़ाई में डालेंगे। चिकन डालने के समय गैस का फ्लेम कम कर देंगे और जब चिकन डाल दिए तो गैस का फ्लेम हाई कर देगा। हम हाई फ्लेम पे चिक-, चिकन को तीन से चार मिनट तक शैलो फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर चिकन को शैलो फ्राई करने से चिकन में जो एक स्मेल होता है वो स्मेल निकल जाता है। जैसे चिकन को आप कढ़ाई में डालेंगे तो थोड़ी देर में देखेंगे थोड़ा सा चिकन से पानी बाहर आ गया है। तो तीन से चार मिनट तक इस तरीके से फ्राई करते हैं तो पानी भी सूख जाता है, उसका तेल केवल रह जाता है और चिकन का कलर भी चेंज हो जाता है। जब चिकन का कलर चेंज हो जाए तो सभी चिकन को एक एक करके प्लेट में निकाल लें। इसी बचे हुए तेल में हम आगे के प्याज मसाले भूनेंगे। अभी तेल काफ़ी गर्म है तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे। वन बाई फोर टी स्पून Hing डालेंगे और एक चम्मच जीरा। जीरा को तड़कने देंगे। फिर कुछ खड़े मसाले, इसमें दो तेज़पात, एक इंच दालचीनी, दो बड़ी इलायची, पाँच छोटी इलायची, चार लौंग और आठ से दस गोल मिर्च लेंगे। तेज़पात, गोल मिर्च और बाकी सारे मसाले इसमें डाल देंगे और इसमें दो सूखी लाल मिर्च भी तोड़कर डाल देंगे।
आधे से एक मिनट तक इनको अभी भूनेंगे और फिर फ्रेश कुटे हुए लहसुन वो भी डाल देंगे। लहसुन को भी आधे से एक मिनट तक भून लेंगे जिससे लहसुन का कच्चापन निकल जाए। इसी स्टेज पे आधे के जी स्लाइस में कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज डालने के बाद गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर प्याज को दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। प्याज को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब इस स्टेज पे हम दो लहसुन की गांठ जो रखे थे उसको डाल देंगे। लहसुन की गांठ bihari chicken की जान है। लहसुन की गांठ चिकन के स्वाद को बहुत ऊपर तक लेकर जाता है। इस स्टेज पर लहसुन डालने से चिकन बनने तक लहसुन अच्छी तरीके से पक जाता है और इसको आप चूस के जैसे सहजन को खाते वैसे खा सकते हैं। इन सबको मिक्स किया और ढककर इनको लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक प्याज को पकने देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, प्याज हल्का पानी छोड़ दिया है। अब इसको फिर से मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पर ही फिर से इसको ढक देंगे और पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाकर चेक करेंगे। देखिए प्याज से तेल अलग हो रहे हैं, प्याज का कलर भी चेंज हो रहा है। इस स्टेज पे अदरक और हरी मिर्च जो कुटी हुई है उसको डाल देंगे, मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पर दोबारा से ढककर पाँच मिनट पकाएँगे। देखिए अभी कुकिंग हमें लो फ्लेम पर ही करनी है, तभी प्याज गल पाएगा। प्याज की कुकिंग करते हुए अभी तक टोटल 15 मिनट्स हो गए हैं। ढक्कन हटाएँगे, इनको मिक्स करेंगे और इस स्टेज पे सूखे मसाले डालेंगे। सूखे मसालों में मैंने आधी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर लिया है, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च लिया है। मसाले जले नहीं, उससे बचाने के लिए थोड़ा सा पानी लेंगे, इनको मिक्स करेंगे, एक से दो मिनट तक भूनेंगे और फिर से इसको ढककर पाँच मिनट तक पकने देंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाकर चेक करेंगे। प्याज को टोटल 20 मिनट लो फ्लेम पर हमने अभी तक पकाया है। प्याज गलने लगे हैं, इनको मैश करेंगे, मगर पलटा से मैश करने में दिक्कत हो रही है तो हम कलछन की सहायता से प्याज को मैश करेंगे। इसी स्टेज पे एक चम्मच नमक और एक टेबल स्पून चिकन मसाला डाल देंगे और पलटे से इसको चलाते हुए मैश करते हुए हम पकाएंगे। दो से तीन मिनट तक इसको मैश करते हुए पकाएंगे और फिर इस, इसी स्टेज पे हम एक कप अभी पानी डाल देंगे। पानी डालकर फिर लो फ्लेम पे ढक कर इसको पाँच मिनट तक पकाएंगे, जिससे प्याज और ये जो लहसुन की गांठ है वो भी अच्छी तरीके से पक जाएंगे। पाँच मिनट तक इसको ढककर पकाएंगे, जिससे कि पानी सूख जाएगा और तेल ऊपर आ जाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, देखिए तेल कैसे ऊपर आ गया है। अभी इस प्याज, इस मसालों को, प्याज को कलछी की मदद से मैश करते हुए पका, मैश करते हुए चलाएंगे। देखिए अब प्याज को मैश करने में कोई दिक्कत भी नहीं हो रही है, बहुत आसानी से ये मैश हो जा रहा है, क्योंकि प्याज हमारे इतने वक्त में अच्छे से गल गए हैं। देखिए कैसे पूरे मसाले एक साथ हो गए हैं। जिस समय, जिस वक्त आप प्याज को मैश कीजिए उस वक्त ध्यान रखिएगा कि लहसुन हमारे मैश ना हो, होने पाए। अब इस स्टेज पे हमारे जो भुने हुए चिकन है वो सारे के सारे मसाले में डाल देंगे। इनको तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर मसालों के साथ भून लेंगे।
मसाल चिकन को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। इस स्टेज पे हम एक कप गर्म पानी Gravy के लिए डाल देंगे। Gravy की कंसिस्टेंसी आप अपने पसंद के हिसाब से रखिए। साथ में जाएगा एक चम्मच Garam masala और Javitri को भी क्रश करके डाल देंगे। अगर आपको Gravy थोड़ा और पतला पसंद है तो इसमें थोड़ा पानी इसी स्टेज पे आधी कप और आप मिला सकते हैं। को मिक्स करेंगे और ढक कर 10 मिनट तक लो फ्लेम पर चिकन को पकने देंगे। 10 मिनट हो गए हैं, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। फ्लेम बंद करने के बाद पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही ढका रहने दिए हैं। अब ढक्कन हटा कर देखेंगे। ओहो, देखिए चिकन कितना शानदार बना है और चिकन हमारे सॉफ्ट भी हो गए हैं और Gravy का टेक्सचर तो बस पूछिए मत। अब कटी हुई धनिया पत्ती से इसको गार्निश करेंगे और फिर सर्व करेंगे। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और अपने अनुभव हमसे शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अपना ख्याल रखिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।